नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो दोस्तों में हम बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट चेंजेस के बारे में, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जो पीआईबी होती है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, उसके द्वारा बताया गया है, जिसमें कि जो CTET है उसमें बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है और इसका इम्प्लीमेंटेशन जल्दी होगा। आने वाले समय में ऑल ओवर इंडिया में आप देखेंगे कि बहुत बड़े लेवल पे चेंजेस होने जा रहा है। क्या है वो चेंजेस, अभी हम डिस्कस करेंगे। कई स्टेट में ऑलरेडी इन चीज़ों को फॉलो किया जा रहा है, लेकिन अभी तक CBSE इसको नहीं कर रही थी CTET को लेकर, लेकिन हो सकता है कि आने वाले समय में अब CBSE भी इस चीज़ को फॉलो करने लगे। क्या है डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये पीआईबी है, जिसमें कि इसमें इन्होंने लिख रखा है कि NCTE in participation with CBSE organised one day national conference on the teacher eligibility test in the light of national education policy 2020। कहने का मतलब ये है कि जल्द ही आप देखेंगे कि जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होती है उसमें कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी वन डे कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया गया है NCTE और CBSE ने मिल के किया। NCTE mainly national council for teacher education, जो कि क्वालिटी टीचर्स के लिए काम करती है, CTET वगैरह भी देखती है कि क्या क्या उसमें चेंजेस होने की ज़रूरत है, और इसी को लेकर ये कॉन्फ्रेंस जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया है। अभी हम देखेंगे कि इसमें मेनली क्या होने जा रहा है। जैसा कि आप सभी को पता है कि टीईटी तो आपको पता है क्या है, टीईटी एक इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है जो कि मेनली जो टीचर्स बनना चाहते हैं स्कूलों में, ये उनके लिए होता है। लेकिन ये अभी तक का first ever, first ever national conference है जो कि टीईटी से रिलेटेड है, और जब से CTET इम्प्लीमेंट हुआ है उसके बाद ये पहला ऐसा नेशनल कॉन्फ्रेंस होने जा रहा है। मेनली इसमें क्या बात की गई है वो हम डिस्कस करेंगे। आप देखेंगे कि इसमें बात की गई है, इसमें बात हुई recommendation of teacher eligibility test at secondary level, यानी कि अभी तक आप देखेंगे कि जो CTET होता रहा है वो first to five and six to eight ऐसे ही तो होता है, paper one paper two, paper one mainly first to five के लिए होता है, पेपर टू सिक्स टू एट के लिए होता है। लेकिन ये अभी तक सेकेंडरी लेवल पे नहीं था। If you are going to become a teacher for nine to tenth standards and eleven to twelve standards, you don't need to have CTET और टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। लेकिन अब क्या है, इस पर डिस्कशन किया जा रहा है, इस पर रिकमेंडेशंस दी जा रही हैं कि भाई ये सेकेंडरी लेवल पर होना चाहिए। कई स्टेट ऑलरेडी इसको इम्प्लीमेंट कर चुकी हैं। आप देखेंगे यूपी में, बिहार में, वहाँ पे यूपी टेट होता है, बिहार में एस टेट होता है, सुपर टेट होता है, जो कि मेनली क्या है वो जो सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी लेवल्स हैं उन पर भी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट कंडक्ट किया जाता है, और जो हायर सेकेंडरीज में या सेकेंडरी लेवल पे टीचर बनते हैं उनको वो टेट देना होता है।
अब क्या है कि CBSE भी इसके बारे में सोच रही है और जल्द ही हो सकता है आपको सेकेंडरी लेवल पर भी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट देखने को मिले, ठीक है। तो ये अभी आप देखेंगे कि जनरली क्या है, ये इस पर डिस्कशन अभी चल रहा है, अभी इम्प्लीमेंटेशन कुछ हुआ नहीं है, लेकिन एक ये हिंट है। पीआईबी जब रिलीज़ हुआ है इसका मतलब ये आपको पहले ही इन्फॉर्मेशन दे दी गई है और इस पर जल्द ही प्लानिंग की जाएगी, एक पॉलिसी बनाई जाएगी और जल्दी आपको नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगा। NCTE जो कि नोटिफिकेशन जारी करती है मेनली टीचर एलिजिबिलिटी से रिलेटेड, जल्द ही वो एक नया नोटिफिकेशन जारी करेगी। तो कहने का मतलब ये है कि जो लोग सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी पर भी अब तैयारी कर रखें, जिन्होंने बीएड कर रखी है, वो भी अब अपने आप को प्रिपेयर रखें, अपनी कमर कस के रखें, क्योंकि जल्दी आपको CTET भी देना पड़ेगा। इस वीडियो में इतना ही रखेंगे दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।